दोस्तो वेलकम बैक टू माई न्यू वलोग आप सभी का मेरे नए वलोग में स्वागत है आज की जो जर्नी है जो ट्रिप है ये दिल्ली पाढ़ गन से रिशिकेश का है स्वार गाश्रम तो अभी मैं पिक अप करने जा रहा हूं अभी शाम के साढ़े तीन बजे हैं चार ब लॉग में आण तक बने रहे लास्ट विडिएयो में कुमेंट आए थे कि मेक माई ट्रिप में हम कैसे गाड़ी चला सकते हैं तो उसका भी मैं जवाब आज की वुडियो में दुंँ गा तो आप बने रहे विडियो में अड पर अभी puts करने जा रोहा हूं और आपको मिल थोड़ी तबियत ठीक नहीं है, खासी लगी गी है, तो दोस्तों आपने पूछा था कि कैसे make my trip में हम काम कर सकते हैं, तो इसके लिए red bus का आज पास आपको कोई vendor डूढना पड़ेगा, क्योंकि आप make my trip की direct, जिस पे single गाड़ी है, दो तिन गाड़ी है, direct vendor ship नहीं ले सकते, तो जिसने vendor ship ले रखी, आप उसके साथ attach हो सकते हैं, तो वो आपको काम देगा, तो अपने आज पास कोई भी red bus का, जो red bus का vendor हो, उससे संपर्क करें, या किसी driver से पूछ लीजिए, जिस पे red bus का sticker लगा हो, तो ऐसे आप make my trip में काम कर सकते हैं, और और भी काफी apps है, जो आ परिशनला काम देती है, आप मेरी वीडियो देखते रहें, मैं दीरी दीरे आपको सब बताऊंगा, कैसे कैसे काम कर सकते हैं, हम all station का, local का, और एक गाड़ी पे आप कितने तरीके से काम कर सकते हैं, वो समय आपको आने वाली वीडियो में बताता रहूंगा, उसके लिए आ और आईटियो के पास पेट्रोल पम पे मैंने गाड़ी रोकती है, पेट्रोल और सी एंगी तो गाड़ी में हैगा, यहां पे वाश्रूम और हवा के लिए रोकी थी, और यहां से अब निकलने लगे हैं, तो आप वीडियो में बने रहे हैं अडिकलना, अब हम मेरेट एक्सप्रेस वे का टोल क्रोस कर रहे हैं, और इस टोल का जो रेट है, सिंगल अगर आप जाते हैं, एक्सोपैसट रुपे टोल का रेट है, इसके बाद अब हम मेरेट दिल्ली मेरेट एक्सप्रेस वे से नीचे उतर जाएंगे, और अभी यह दूसरा टोल आ चुका है, जो मेरेट बाइपस वाला टोल है, यह आप बली आए बली जाए, एक्सोदस रुपे पट रिपे लग लगता है, यह जाते भी एक्सोदस लगते है, आते भी एक्सोदस लगते है, तो बहुत मुश्किल लगता है इस टोल के, अभी दोस्तों हम रुद्र शिवा मामा यदव के ढाबे पर रुके हैं, और जिस राइड की बात कर रहा था, वो राइड रैड बस वाली उसका यह हुआ है, यह भाई भी उसमें चला रहे हैं, तो यहां पर हम खाना खाएंगे, और जो हमारे को पैसिंजर है, वो भी खाना खाएंगे, तो यह जो होटल है इस लाइन पर, मलब दिल्ली, हरदवा, रिशी, केश, देरदुन, यह सबसे बेस्ट होटल है, अभी नेया खुल ह तो यह कोई परमोशन नहीं है, आप भी यहां पर रुख सकते हैं, दोस्तों यह CNG पंप है, जब मुझफर नगर से आगे निकल जाएंगे, यह नया CNG पंप खुल है, दिल्ली से आप या तो पिक अप करने से पहले या पिक अप करने के बाद अगर दिल्ली से CNG वराते है वैसे तो सवारी पिक अप करने से पहले CNG फुल करा लिनी चाहिए, जहां से भी आप पिक अप करते हैं, बले दिल्ली से बले कहां से, यह पंप नया खुला है, अभी यह ओनलाइन है, पर यहां पर 24 गंटे CNG मिल रही है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, और 81 रुपे कुछ प हमने CNG pump है, वहां तक आपकी गाड़ी आजएगी, राम से, यहां तक आपकी गाड़ी आती है, जब भी आपकी गाड़ी में कम से कम 40-50 किलो मुटर की CNG रह जाती है, तो यहां से CNG बराए, बाग पर आपको CNG नहीं बरानी पड़ेगी, और कुछ दिनों में यह ओनलाइन होने वाला pump, चलिए, यहां से CNG बरागे फिर आगे चलते हैं, CNG का रेट है यहां पर 81 रुपे, 58 पैसे, और 24 गंटे यहां CNG बिल रही है, और प्रेशर भी ठीट राग रहता है, ऐसी को दिक्कत वाली बात हो है, यह रूड़की से पहले वाला टोल है, और यह टोल 60 रु लगते हैं, इस टोल को भी हम क्रोस कर रहे हैं, तो यहां पर 60 रुपे हमारे कटे हैं, और इसके बाद रिशी केश के रस्ता में एक टोल हो रहाएगा, तो मिलते हैं अगले टोल पे, यह बादराबाद वाला टोल आ चुका है, यह 110 रुपे का सिंगल टोल है, गापसी में आदा किराया लगता है, उस टोल पे, तो यह टोल क्रोस कर रहे हैं, इसके बाद हम हरी दोआर में एंटर कर देंगे, और भी हम हरी दोआर, हर की पोड़ी क्रोस कर रहे हैं, हमारे चल रही है, तो इसके बाद हम रिशी केश में आपको मिलते हैं, अभी दोस्तों, मैं यहां रिशी केश गुर्दवारे में आगे हूँ, जो कस्टमर थे, उन्हें स्वरगा अश्रम जाना था, तो उनको जान की जुले में उतार के, अपना, जो मेरा स्टे होता है, वो यह कोड़ के, अपना गुर्दवारे में आ गया हूँ, और यहां पर यह नाइट स्टे करूँगा, अब फिर देखते हैं किदर जाते हैं, तो यह जो बुकिंग थी दोस्तों, यह दिल्ली से लेके रिशी करिश तक 5-6-8 अरपे की बुकिंग थी, all included, तो इसी तरीके के कमेंट कीजिए, नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको उस जो भी आपका कोश्चनर का रिपलाय करूँगा, तो चलिए, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, फिर तब तक के लिए, बाई-बाई